नमश्कार दोस्तों कैसे हैं आप हम एक बार फिल से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे एस यूट्यूब चैनल पे दोस्तों नवध्य विध्याले समीती की तरफ से पर्मानेंट टीचर्स रिकूट्मेंट के नोटिफिकेशन तो जारी किये ही गए थे और उन में से कुछ के लिए ओनलाइन एप्लिकेशन का प्रोसेस भी समाप्त हो चुका है सिर्फ नोर्थिस्ट के लिए बाकी है उसी के साथ साथ नवध्य विध्याले समीती की तरफ से अतीती शिक्षकों की भरती का विज्यापन भी चारी कर दिया गया है अजी दोस्तों एन्वियस की तरफ से नई गैस टीचर्स रिकूट्मेंट 2022 का नोटिफिकेशन आ गया है इसमें PZT TZT के सभी सब्जेक्ट्स की रिकूट्मेंट है उसी के साथ साथ फिजीकल एजूकेशन टीचर की लाइब्रेइन की स्टाफ नर्स की म्यूजिक टीचर की एफसी एस से की और आल टीचर की भी रिकूट्मेंट आई होई है इनके लिए आप ओनलाइन आविदन कर सकते हैं 1 अगस्त 2022 तक तो ठीक है दोस्तों इस recruitment से जुड़ी हुई सारी चैनकारी बिल्कुल विस्तार से आपके साथ हम इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं आप वीडियो को शिरू से लेके आखे तक जरूर से जरूर देखिएगा और आल ओवर इंडिया लेवल से टीचर्स recruitment से जुड़ी latest update सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कर लें तो ठीक है दोस्तो अब शिरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और देख लेते हैं इनका detailed notification ये देखे दोस्तो guidelines for engagement of teachers on contact basis for the year 2022-23 guidelines जारिक कर दे गई है qualification PZT के लिए master's degree concerned subject में आपके पास होनी चाहिए 50% अंकों के साथ उसी के साथ साथ आपने बीड कर रखी हो हिंदी और इंगलिश दोनों मीडियो में आप बच्चों को पढ़ा पाएं PZT computer science के लिए 50% अंकों के साथ इन में से कोई भी qualification आपके पास हो तो आप इनके लिए आविदन कर सकते हैं B.A.D. जरूरी नहीं है PZT computer science के लिए ये आप ध्यान रखिएगा TZT के लिए concerned subject में graduation 50% अंकों के साथ आपने कर रखी हो और उसी के साथ B.A.D. आपने कर रखी हो और C.A.D. आपका clear होना आवशक है ये qualification है और concerned subject कौन से हैं ये आप देखे वीडियो को रोक के देख लीजिएगा वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा यहीं पर stop कर लीजिए अगर आपको हिंदी के देखने हैं इंगलिश के देखने हैं मैट के देखने हैं ये देखी दोस्तों ये टीजीटी साइइंस के लिए concerned subject है ये टीजीटी social studies के लिए concerned subject है ये third language teacher के लिए concerned subject है art teacher के लिए degree fine art craft में आपके पास होनी चाहिए हिंदी और English medium में आप बच्चे को पढ़ा पाई Physical Education Teacher Male Female के लिए Bachelor's Degree Physical Education में आपके पास होनी चाहिए मतलब BPA आपने कर रखी हो और Hindi और English दोनों मीडियो में बच्चों को पढ़ा पाएं Music Teacher के लिए Bachelor's Degree आपने Music में कर रखी हो Library Inn के लिए University Degree Library Science में आपके पास होनी चाहिए Working Knowledge Hindi और English में होनी चाहिए Female Staff Nurse के लिए Class 12 आपने पास कर रखी हो और उसी के साथ Grade A3 Year Diploma Certificate in Nursing आपके पास होना चाहिए या फिर BSC Nursing आपने कर रखी हो और आपका Registration भी होना चाहिए Indian Staff Nursing Council में और Practice Experience कम से कम दो साल का किसी भी Hospital या Clinic का आपके पास होना चाहिए Upper Age Limit 50 साल इनके लिए निर्धारित की गई है बाकी जो Retired Government Teachers है या Ex-NVS Employees है उनके लिए Upper Age Limit 62 साल यहां निर्धारित की गई है तो ये Qualification है और ये Waitage है PZT की जो Waitage है जो आपका Selection किया जाएगा आपके Marks के आधार किया जाएगा जो Essential Qualification Master's Degree मांगी जाती है उसकी Waitage 40% है B.Ed की Waitage 10% है Next Higher Qualification B.Ed.M.V.L. या M.Ed. आपने कर रखा है तो उसकी Waitage 10% है Experience की Waitage 15% है तो टोटल ये Waitage हो गई है 75% तो ये आप देख लिजेगा दोस्तों सभी की यहां बिल्कुल विसार से दी गई है अब इनके Official Website के तरफ चलते है ये देखे दोस्तों ये जो Recruitment है ये आ रही है नवद्य विधाले समीती पूने Reason की तरफ से हंचे दोस्तों आरो पूने की तरफ से Notification जारी कर दिया गया है पूने Reason के Official Website पे आप जरासा नीचे आएंगे तो सरकुलर आपको दिखाई देंगे More Circular पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखे दोस्तों यहां इस लिंक पे क्लिक करके आप इनके लिए Online आविदन कर सकते हैं और यहां इस Second वाले लिंक पे क्लिक करके आप ये Detailed Notification डाउनलोड कर सकते हैं यहां सारी जैनकारी बिल्कुल विस्तार से दी गई है नवद्य विद्याले समिती छेत्री कारियाल पूने की तरफ से अनुबंद आधार पर सिक्षकों की निउक्ति दो हजार बाइस तेज मारास्टर, गुजरात, गोवा, दमन, एंड, दीव, दादरेन, नगर, हवेली के राज्य, संग, राज्य, छेत्रो, मिस्तित, जवाहर, नवद्य, विद्यालों में अनुबंद आधार पर पीजीटी, टीजीटी, कला, संगीत, पीईटी, लाइबरेरिन, एफसी, एससे एवं स्राफ नर्स पदों के लिए योग्य उमिद्वारों से केवल आनलाइन माध्यम से आवेदन अमंत्रित है पातरता, मापदंड, आवेदन, पपत्र, एवं इमेल का पता, वेबसाइट, लिंक, जो की ये है एवं यहाँ पे उपलब्द है, आनलाइन माध्यम से आवेदन जमा करानी के अंतिम्ति 1 अगस्त 2022 है तो ठीक है दोस्तों, सिर्फ इन ही राजियों के लिए भी रिक्रूटमेंट आई हुई है मारास्ट गुजरात, गोवा, दमनेंड, दादर और नगर हवेली के लिए तो देख लीजिए, अगर आप इंटरस्टिड हैं, तो 1 अगस 2022 तक ओनलाइन इन के लिए आवेदन कर सकते हैं तो ठीक है दोस्तों, यही जनकारी आप तक पहुंचाएं थी वीडियो के माध्यम से वीडियो चलागात लाइक और शियर करें तो ठीक है, आज अभी के लिए तना ही, फिर मिलते हैं किसे नई वीडियो के साथ, तक तक के लिए, नमश्काएं